नमस्कार साथियों, आज का हमारा टोफिक है मुर्गी पालन, मुर्गी पालन आपकी इंकम का अधिरिक सोर्स हो सकता है, क्योंकि इसमें कम खर्चे में एक मूटा मुना पाए, तो दोस्तों, आज के सम्माई में बेरोज़गारी बहुत बड़ी समश्चा बन चुकी है, इसे मेरे शुरात करते हैं, मैं हो जस्पाल जिंग राजपूत, स्वाद करता हूँ आपका पढ़ा लिखा किसान यूटूट चनल में, योजनाबत तरीके से मुर्गी पालन किया जाए, तो इसमें कम खर्चे में बहुत अच्छी इंकम है, और कुछ तक्निकी चीजे जानने ही ज़रोथ है, मुर्गीया तभी मरती है, जब हम अपने रख्रकाओं में नापरोगे बरतते हैं, तो दोस्तों हम पूरे point-to point बात करेंगे, इसका रख्रकाओं कैसे करें, गम लाकत में तुझे ये नसर की बात करें, और इसका शेट कैसे तेयार करें, तो point-to point हम इसके बात करेंगे, पूल्टरी फाम के लिए सबसे पहली बात आती है शेट की, शेट के लिए आपको उची जगह का चैन करना है, जहां से हवा आराम से पास उख सके, उसके बाद जैल का ठेराव ना हो, इसलिए जमिन से थुड़ी उची जगह लें, हमने शेट तेयार किया है, बिल के दाने होए और गेहों के, इनके आप टुड़ी करवा लीजिए भारिक, रो डाल दीजिए, उसके बाद आप हरे चारे की बात करें, तो हरे चारे में या हरे पत्ते में, जो सबजी रेती वेस डिकॉम बदर, सबजी के पत्ते, हल्क्रूट के पत्ते, वो दे सकते हैं, उ करना है दोस्तों तो अगर आप मीट उत्वादन के लिए और जल्दी करना चाहते हैं, तो बोईलर का कर सकते हैं, उसके बाद आप जेसी नसल का चाहन कर सकते हैं, मैं एक उतके पास जेसी है और कम लागत की बात करूँ, तो मैंने मुर्गों अंडों बिठाया था तो उसन अंडों पर मैंने इस देसी नसले की मुर्गों बिठाया था जिसमें से इसने पंदरा चुझे निकाल दी गर्मी कारण पांच अंड खराब हो गया है, तो आप अच्छी ब्रीट की बात करें तो उसके बाद आप सोनाली की तरफ जा सकते हैं, कड़कनात की तरफ जा सकते ह जाता है, क्योंकि इसका काला मास होता है, इसलिए काला मासिव का जाता है, इसको जेट, जीए टेग मिल चुका है, क्योंकि इसका मास काला काला होता है, बिल्कुल गेटलेस होता है, वसा नहीं होती इसमें, तो इसलिए और ये शुगर के मेरिज के लिए शुगर मेरिज के सला ले और टाइम टिका करन करवाएं इससे आपके चुजे मारेंगे नहीं चुजों को आदे गंटे बाग आप इलेक्ट्रोलाइट पानी या फिर गूड का पानी ये नीबू पानी दे डायक्ट से साधा पानी ना पिलाएं ताप के अगर बात करें दोस्तों तो इसमें ला और वजन का अधर में बिक्ती है बोईलर जो रहता है मुर्गा वह 120-200 रुपय का एक मुर्गा मिक्ता है यह मुर्गी बिक्ती है तो इसलिए धेस्टी में ज्यादा फाइदा है बाकि सोनाली में यही एवरेज रेट होगा हमारे दर देस्टी ज्यादा मिलती है नाइडरोजन और फोटेशियम ज्यादा मात्रा में होता है इसलिए यह खा ज्यादा इसके ज्यादा अच्छा रिजल्ट है फोदो के लिए आगवाणी में अच्छा रिउस कर सकते है आप इसका और मीट की बाग करें तो पीड़कनाद मुर्गे की विक्ती है दोस्तों य